Hello student, let us start the next chapter. और ये सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ जो आपकी बुक है उससे लिया गया है और इसमें आज पढ़ोगे आप role of the government in health. ये चैप्टर आज देखे ना, लॉकडाउन जब हो रहा है तो ये बहुत कॉन्टेम्प्रेरी है। कॉन्टेम्प्रेरी मैंने आप बहुत सारी ऐसी चीज़ें देखोगे जो इस चैप्टर में आपको बताई गई आसपास। अच्छा मुझे आप बताओ, अब ये महामारी चली हुई, इसका नाम बताओ क्या है? कोविड नाइन्टीन बोलते हैं, वैसे तो कोरोना वायरस के नाम से है प्रसिद्ध। जो मरीज हैं <clears throat> कहाँ जाते हैं मुझे बताओ? प्राइवेट हॉस्पिटल में सोचा है कभी? यस, पब्लिक में जा रहे हैं। पब्लिक मीन्स सरकारी, दो तरह के हॉस्पिटल होते हैं। देखो वैसे तो मोस्टली जब हम बीमार पड़ते हैं, अगर हमारे पास ठीक ठाक जेब में पैसे हैं तो हम कभी भी सरकारी हॉस्पिटल में नहीं जाते, प्राइवेट में ही जाते हैं। लेकिन अब जहाँ महामारी बहुत फैली हुई है और ऐसे में प्राइवेट जो हॉस्पिटल्स हैं वो सेवाएँ नहीं दे रहे, तो हर जो भर्ती है मरीज वो कहाँ हो रहा है? सरकारी हॉस्पिटल में हो रहा है। सरकारी डॉक्टर्स लगे हुए हैं और सरकार जो है एक हर रोज़ स्वास्थ्य मंत्री हमारे कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और उस कॉन्फ्रेंस में बताया जाता है कि कितने मरीज हो चुके हैं, कितने ठीक हो चुके हैं, कितनी डेथ हो चुकी है। हर रोज़ क्या जाती है, अपडेट्स दी जाती है, ठीक है। और सारे जो अरेंजमेंट है, उनका खाना है, एंबुलेंस सेवा है, वो सारी कौन प्रोवाइड कर रहा है? सरकार प्रोवाइड कर रही है, क्योंकि गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है एक जो एक डेमोक्रेटिक कंट्री होने के नाते उस देश का की सरकार का कर्तव्य है कि लोगों को हेल्थ फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाए। ये तो अब की बात हो गई। अब जब आप छोटे थे, इन बच्चों जैसे या इनसे भी छोटे थे, तो आप कभी सरकारी हॉस्पिटल जो गांव की पीएचसी जो छोटी सी डिस्पेंसरी होती है, उसमें एक नर्स बैठी होती है, आपको उसने पोलियो की ड्रॉप भी लाई होगी ना, टीका भी लगाया होगा। और वो टीके और वो ये पोलियो की ड्रॉप्स वो सब कौन अरेंज करता है? वो भी गवर्नमेंट के हॉस्पिटल में लगाई जाती है, गवर्नमेंट करती है। गवर्नमेंट इसके लिए पैसा कहाँ कहाँ से आता है? तो पैसा तो हम अभी तो टैक्स में सब दे रहे हैं। जैसे अगर आप किसी दुकान से बीस रुपए का सामान लेकर आते हो तो बीस रुप जो रुपए हैं वो सारे सामान का रेट नहीं होता।
वो रे, सामान तो सिर्फ़ अठारह रुपए का होता है, जो दो रुपए हैं वो टैक्स लगता है, जिसे हम जीएसटी कहते हैं। कभी अपने घर की ग्रोसरी का बिल देखना, तब आपको पता चल जाएगा। जो ये टैक्स है, ये सरकार के ख़जाने में जाता है। या आपके पापा या मम्मी किसी सरकारी जॉब में है तो उनकी सैलरी का कुछ हिस्सा टैक्स के रूप में जाता है। बैंक में काट लेते हैं उनके पैसे, ख़जाने में जाता है। उस जीएसटी से सरकार जो है, ये लोगों की हेल्थ फैसिलिटीज़ के, रोड फैसिलिटी, हेल्थ फैसिलिटीज़ और जितनी भी जीवन की सुविधाएँ आप सरकार के द्वारा दी हुई देखते हो, वो सारी फैसिलिटीज़ सरकार देती है। अब थोड़ा सा हमारे देश में क्या है, हमारे ही नहीं, बहुत सारे देशों में यही हाल है कि एक तो सरकारी हॉस्पिटल होते हैं, एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल होते हैं, एक प्राइवेट हॉस्पिटल होते हैं, गवर्नमेंट हॉस्पिटल होते हैं। प्राइवेट हॉस्पिटल में हमेशा कहा जाता है कि यहाँ फैसिलिटीज़ नहीं होती, ठीक है। प्राइवेट इसलिए कोई इस पे विश्वास नहीं करता, ये कहेंगे यहाँ तो संभाल नहीं होती, देखभाल नहीं होती, केयर नहीं करते डॉक्टर, और बिल्डिंग बहुत पुरानी होती है। जबकि प्राइवेट हॉस्पिटल चकाचक होते हैं और डॉक्टर बड़े मुस्तैद होते हैं, बड़ी केयर की जाती है और नई नई मशीनें आती हैं। लेकिन जहाँ यहाँ आपका इलाज मुफ़्त में हो जाता है। अब तो हमारे देश में बहुत सारी ऐसी स्कीमें चलाई गई हैं, जैसे आयुष्मान भारत एक स्कीम है जो अभी मोदी सरकार ने चलाई। इसके तहत पाँच लाख तक के जो खर्चे हैं वो सरकार देती है, चाहे आप किसी भी हॉस्पिटल में वो इलाज करवाए जो सीरियस बीमारी के लिए होती है। गवर्नमेंट हॉस्पिटल में आपका इलाज बिना पैसे मुफ़्त हो सकता है या थोड़ा बहुत जो है, जो बाहर से सामान लाते हैं उसके पैसा लग सकता है। लेकिन क्या प्राइवेट में ऐसा होता है? प्राइवेट में अगर एक दिन एक रात आप बेड पे रहोगे प्राइवेट हॉस्पिटल के, तो आपको दस से पंद्रह हज़ार रुपये पे करने पड़ते हैं एक अच्छे हॉस्पिटल में। बड़ी भारी फीस होती है, डॉक्टर की पर्ची बहुत पैसे में कटती है। तो इस तरह से क्या होती है, हमारी फैसिलिटीज़ तो दी जाती हैं प्राइवेट में ज़्यादा, लेकिन आम लोगों के बस की बात नहीं होती। और भारत में तो आपको पता है लगभग पैंतीस करोड़ जनसंख्या तो बीपीएल है। बीपीएल का मतलब जो पावर्टी से भी, ये एक पावर्टी की लाइन है कि आप यहाँ गरीब हो, वो उससे भी नीचे हैं। इनके महीने में कुछ ग्यारह सौ बारह सौ रुपये ही ये कमाते हैं, तो वो कैसे प्राइवेट हॉस्पिटल में जा सकते हैं? वो हमेशा सरकारी हॉस्पिटल में ही जाते हैं। लेकिन आज वैसे सरकारी का भाई हमारे देश में कोई रिस्पेक्ट थी नहीं, लेकिन आज की ये महामारी देखते हुए जिस ढंग से ये हमारे सरकारी हॉस्पिटल काम कर रहे हैं, हम उनको सलाम करते हैं।
और बहुत अच्छा रोल हमारे जो डिपार्टमेंट है, जो सरकार है, वो निभा रही है। फिर भी हम जो हमारी हेल्थ फैसिलिटीज़ है, उसको चैप्टर के अनुसार क्या है, वो पढ़ेंगे। In a democracy people accept aspect देखो डेमोक्रेसी क्या होती है? लोगों द्वारा चुनी हुई सरकार होती है। उसमें लोग ये उम्मीद करते हैं कि ये सरकार हमारा क्या करे, कल्याण करेगी। और ऐसा क्यों है? क्योंकि संविधान में ये लिखा हुआ है, हमारे देश में प्रोविज़न है संविधान में कि एजुकेशन देगी सरकार, हेल्थ देगी, रोज़गार देगी, एम्प्लॉयमेंट, हाउसिंग मकान देगी and developing of roads roads बनाएगी, बिजली प्रदान करेगी। और हमारी सरकार दे भी रही है ऐसा, गरीबों के घर भी बन रहे हैं, एजुकेशन भी मुफ़्त मिल, मिल रही है सरकारी हॉस्पिटल में। बहुत सारे बच्चों को तो पैसे भी दिए जाते हैं, इंसेंटिव दी जाती है उनको, स्कूल में उनके खाते में पैसे आ जाते हैं, बुक्स वगैरह प्रोवाइड की जाती हैं। हेल्थ में आपको जब जन्म लेते हैं तब से अगर सरकारी हॉस्पिटल में जन्म लेते हैं तो माता को और बच्चे को देखभाल करने के लिए भी पैसे मिलते हैं। बहुत सारी योजनाएँ हमारे देश में चलाई गई हैं। क्यों है ऐसा? क्योंकि हमारे देश के संविधान में ऐसी चीज़ें लिखी गई हैं राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में, जिन्हें डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ़ स्टेट कहा जाता है, <clears throat> कि ये सुविधाएँ राज्य को प्रोवाइड करनी होती हैं। आज हम इस चैप्टर में जो हमारे देश में हेल्थ फैसिलिटी से रिलेटेड प्रॉब्लम है उसको हम डिस्कस करेंगे। अच्छा, ये देखो हेल्थ फैसिलिटीज़ की आप देखोगे एक गरीब झोंपड़ी है, स्लम जिसे बोलते हैं, स्लम्स। यहाँ बीमारी पनपती हैं। जैसे वो कांता की बेटी बीमार थी तो वो कैसे मकान में रहती जहाँ चारों ओर गंदगी है, गंदे नाले हैं, मक्खियाँ और मच्छरों की भरमार है। देखो इनकी छतें और गंदगी, और जिस वजह से क्या होती है, ये बच्चे बीमार हो जाते हैं। यहाँ आप देखोगे कि दूर दूर तक पानी की फैसिलिटीज़ नहीं है और औरतें जो हैं वो क्या लाती हैं, दूर दूर से पानी भर भर के लाती हैं। इन चीज़ों से तो आप वाकिफ हो, हमारे ये देश में सब कुछ है। व्हाट इज़ हेल्थ? हेल्थ क्या है, स्वास्थ्य क्या है? आप ये समझोगे कि ये तो बहुत ही सिंपल वर्ड है। स्वास्थ्य का मतलब होता है मन और तन दोनों से स्वस्थ रहना, ठीक है। We think we can think of health in many way. बहुत सारे तरीकों से हम हेल्थ को समझ सकते हैं। Health means our ability to remain free of illness and injuries.
हेल्थ का मतलब हमारी ऐसी कैपेसिटी जिससे हम बीमारियों से बचे रहें और इंजरीज से भी। इंजरी मैंने होती है चोट लगना। But health is not only about disease लेकिन हेल्थ का मतलब सिर्फ़ बीमारी नहीं होता। You may have associated only some of the situation is above collage with health लेकिन बीमारी ही हेल्थ नहीं है। इसके साथ साथ जो ऊपर बना हुए चित्र हैं, उनमें भी आप देख सकते हो। पानी की समस्याएँ हैं, जहाँ गंदगी है, वहाँ रहने की समस्याएँ हैं। आम जो लोग जो रेहड़ी पर बेचते हैं अनहाइजेनिक चीज़ें, वो उनकी प्रॉब्लम्स हैं। मतलब समस्याएँ हेल्थ से जुड़ी हुई बहुत हैं कि हेल्थ खराब ही क्यों होती है। What we often ignore is the fact that each of above situation is related to health apart from disease. We need to think of other factors that affect health. मतलब सिर्फ़ बीमारी आती है तभी हमारी हेल्थ इफ़ेक्ट नहीं होती। हमारी हेल्थ इफ़ेक्ट होती है बहुत सारे तत्वों से। कैसे मान लो एक औरत है, उस वो बच्चा पैदा करने वाली है, लेकिन उसमें खून की कमी है, उसे भोजन नहीं सही मिल रहा, वो बीमार तो नहीं है, लेकिन वो एक स्वस्थ माँ नहीं बच सकती जो स्वस्थ बच्चे को जन्म दे सके, उसमें खून की कमी है। ठीक है? इसी तरह दिल्ली जैसे शहरों में आप देखोगे कि लोग जो हैं वो मास्क लगा लगा कर रहते थे, पीछे पोल्यूशन इतना हो गया था कि स्कूलों की छुट्टियाँ हो गई थी। देखा होगा ना आपने? अब की बार बड़े डिजास्टर आए हैं, स्कूल बंद ही रहे हैं। तो ये क्या है? ये भी एक हेल्थ से रिलेटेड समस्या है। दिल्ली के बहुत सारे घरों में गंदा पानी आता है जो पीने लायक नहीं होती, तो उससे क्या होता है? हेल्थ खराब ही होती है। तो सिर्फ़ बीमारी नहीं, खाना, वाटर, रहन सहन, इन्वायरमेंट, ये सब हमारी हेल्थ को प्रभावित करते हैं। On the other hand if people do not get adequate food, दूसरी तरफ़ अगर लोग अच्छा खाना भी ना मिले ना, to eat, have live a cramped condition, they will be prone to illness. अगर उन्हें अच्छा खाना नहीं मिलता तो भी वो बीमारी को बुलाते हैं। मतलब अब ये कहा जाता है कोविड नाइन्टीन में को कोई कि वे व्यक्ति इससे अफेक्टेड नहीं होते हैं जिनकी इम्यूनिटी ज़्यादा है। इम्यूनिटी कब आएगी? जब उनका स्वास्थ्य सही था पहले ही, उनके पहले ही कोई बीमारी नहीं थी, या उनको जो खाना था उनका अच्छा था, उनकी बॉडी में क्षमता है शरीर रोगों से लड़ने की। एक स्वस्थ आदमी तो किसी भी बीमारी से लड़ सकता है, उसे घबराने की ज़रूरत ही नहीं होती। आपने कई बच्चे देखे होंगे जिनके बड़े बड़े पेट निकले होते हैं या जिनकी टांगें सिकुड़ गई होती है। हरियाणा में तो अब कम ही देखने को मिलते हैं बच्चे, पहले बहुत ज़्यादा मिलते थे।
साउथ अफ्रीका और हमारे देशों में बिहार, उड़ीसा जो बहुत गरीब राज्य हैं, उनमें इस तरह से बच्चे देखने को मिलते हैं। उनका इम्यून सिस्टम बहुत कमज़ोर होता है, आँखें पीली हो जाती हैं। और क्योंकि और इस तरह की बीमारियाँ जब आती हैं तो ये बच्चे सहन नहीं कर पाते क्योंकि इनके पास जो फैसिलिटीज़ है फ़ूड वगैरह की वो सही नहीं थी। All of us would like to active in good spirit in whatever we may be doing. It is not healthy to be dull, inactive, anxious or scared for long stretch of time. We all need to without mental strain. All of us we, मतलब ये क्या है, हम सभी एक्टिव रहना चाहते हैं, सभी अच्छे ढंग से रहना चाहते हैं। कोई भी व्यक्ति नहीं रहना चाहता कि वो अस्वस्थ हो, डल हो, इनएक्टिव हो, चिंता से ग्रस्त हो, डरा हुआ हो। ज़्यादा लंबे समय तक तो कोई भी नहीं रहना चाहेगा ना बीमार, ठीक है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं। ये एक चार्ट दिखा रखा है जिसमें health care in India, India में हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ क्या क्या हैं। हमारे देखो गाँव में तो कोई ऐसा हेल्थ केयर फैसिलिटी अच्छी है नहीं। एक किसी किसी गाँव में तो पीएचसी भी नहीं है, मतलब प्राथमिक जो हेल्थ फैसिलिटीज़ होती हैं वो भी नहीं है। हमारे डॉक्टर गाँव आना नहीं चाहते हैं। तो देखो ये डाटे दिए हुए हैं, आप समझ जाओगे कि क्या क्या प्रॉब्लम है। India has largest number of medical college in the world and is among the largest producer of doctors. Approximately fifty thousand new doctor qualify every year. हमारे पास डॉक्टर नंबर बहुत सारे हैं, मेडिकल कॉलेज से बहुत हज़ारों बच्चे निकलते हैं, लगभग पंद्रह हज़ार निकलते हैं। लेकिन क्या होता है कि most doctor settle in urban area. कुछ समय के लिए तो वो सरकारी हॉस्पिटल में काम करते हैं, फिर वो कोई कोई प्राइवेट हॉस्पिटल को ज्वाइन कर लेता है या अपना हॉस्पिटल खोल लेता है या अर्बन एरिया में सेटल हो जाता है, कोई गाँव में जाना नहीं चाहता इसलिए, या विदेशों में वो चले जाते हैं इसलिए। इस तरह से आज भी हमारे देश में डॉक्टर्स की कमी है। जब ये बीमारी फैल रही थी हमारे देश में तो हमें सबसे डर बड़ा यही था कि हमारे पास ना इतने डॉक्टर्स हैं, ना हॉस्पिटल है, ना वेंटिलेटर्स हैं, हम कैसे इस बीमारी को हैंडल कर पाएँगे। और शुक्र है कि ट्रांसमिशन कम हुआ तो हेल्थ फैसिलिटी अभी भी कंट्रोल में है, लेकिन अगर ये इसका विस्फोटन ज़्यादा हुआ तो शायद हम इसको टैकल नहीं कर पाते।
People in rural area have to travel और डॉक्टर नहीं है तो गाँव में डॉक्टर होते ही नहीं है, झोला छाप होते हैं, जो वैसे भी हमारे लिए ख़तरनाक होते हैं, इनके पास डिग्री तो कोई होती नहीं है। तो क्या होता है तो डॉक्टर नहीं होता तो बहुत सारे जो लोग हैं वो शहरों में इलाज करने के लिए आते हैं। Health care facility had grown substantially over the years in 1950 there were only 2717 hospital in India. देखो हेल्थ फैसिलिटी बढ़ रही है। 1950 में सत्ताईस सौ सत्रह हॉस्पिटल थे, लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे में ग्यारह हज़ार एक सौ चौहत्तर हो गए। दो हज़ार में अठारह हज़ार दो सौ अठारह हो गए और शायद अब बीस साल में इतने तो बड़े होंगे कि तीस हज़ार हो गए होंगे। लेकिन इनको ये नहीं पता कि पॉपुलेशन कितनी बड़ी है। 1950 में हमारी पॉपुलेशन थी चालीस करोड़ और आज जनसंख्या 130 करोड़। ठीक है ना? तो कम लोग तो कम ही हैं। एक डॉक्टर, एक लोग, सॉरी, डॉक्टर तो कम ही है। एक लाख के पीछे एक डॉक्टर भी नहीं है। About five lakh people die from tuberculosis. TB से मर जाते हैं पाँच लाख तो हमारे देश में। एवरी ईयर, हर साल। This number is almost unchanged since independence. अब तक स्वतंत्रता के बाद भी आंकड़ा बदला नहीं है। Almost two million cases of malaria reported every year, क्योंकि हमारा देश यहाँ आता विषुवत रेखा पर बरसात होती है, मौसम ह्यूमिड वाला होता है तो सबसे ज़्यादा मलेरिया लगभग बीस लाख केसेस हर साल मलेरिया के रिपोर्ट होते हैं। और ये कहा जाता है कि मलेरिया के कारण ही हमारे अंदर एक ऐसा इम्यून सिस्टम पैदा हुआ है कि कोविड नाइन्टीन जैसी बीमारी हमें ऊपर कम असर कर रही है। तो एक तरफ तो ये ब्राइट पहलू है कि अच्छी बात है हमारे देश में, दूसरी तरफ वो कह रहा है ये भी कमियाँ हैं हमारी, ये लिमिट्स हैं। India get a large number of medical tourist from many country. Medical tourist का मतलब इलाज करवाने वाले हमारे देश में आते हैं। We are not able to provide clean drinking water to all. Twenty one percent of all communicable diseases are water borne. बहुत सारे लोग तो हमारे यहाँ डॉक्टर इलाज करवाने के लिए आते हैं वर्ल्ड में और बेस्ट हॉस्पिटल्स भी हैं, लेकिन अब तक भी हम 21 लाख लोगों को सॉरी अभी तक भी हम साफ पानी प्रोवाइड नहीं कर सके। और पानी से भी बहुत सारी बीमारियाँ होती है, पता है? पोलियो जैसी बीमारी भी पानी से होती है, हेपेटाइटिस होता है, डायरिया होता है।
और दूसरी जो बीमारियाँ हैं वो भी जॉन्डिस होता है, ये गलत, खराब पानी पीने के कारण होता है। India get a large number of medical tourist, ये हो चुका आपका। India is the third largest producer of medicine. भाई हमारी मेडिसिन की तो आज दुनिया में चर्चा है। हाइड्रोक्लोरिकल एक दवा है जो हमारे से अमेरिका या ब्राज़ील अभी भी मांग रहे हैं और हमने उनको दी भी है, जो कोविड नाइन्टीन में काम आ रही है। तो थर्ड लार्जेस्ट है मेडिसिन के लिए हम दवा उत्पाद करते हैं। लेकिन half of all children in India do not get adequate food to eat and are under nourished. लेकिन बहुत सारे बच्चे आज भी हमारे देश में ऐसे हैं कि वो खाना नहीं आ, मतलब खाना उनका ऐसा होता है जिसमें सभी पोषक तत्व नहीं होते, जिसका मैंने अभी बताया था ना कि वो बहुत सारी बीमारियों के बच्चे शिकार हो जाते हैं, पेट निकल आते हैं, हड्डियाँ सूख जाती हैं। वो इसी कारण से कि उनका पोषण सही ढंग से होता नहीं है, प्रोटीन विटामिन्स जो उनको चाहिए वो मिलता नहीं है। In order to prevent and treat illness, we need appropriate health care facilities such as health centers. इसलिए हमें बीमारी से लड़ने के लिए फैसिलिटीज़ चाहिए। फैसिलिटीज़ में क्या हॉस्पिटल हो, लेबोरेटरी जहाँ चेकिंग हो, टेस्टिंग एंबुलेंस सर्विस हो, ब्लड बैंक हो कि टाइम पे ब्लड मिल सके, etcetera that can provide the required care and services that patient need, ताकि वो सब चीज़ें हमें मिल सके जो एक पेशेंट को ज़रूरी होती है। In order to run such facilities we need health workers, nurse, qualified doctors and other health professional who can achieve advice, diagnose and treat illness. बहुत सारे इसके साथ हमें क्वालिफाइड डॉक्टर चाहिए, नर्सेज चाहिए, हेल्थ प्रोफेशनल चाहिए जो लोगों को सलाह दे सके, उनकी बीमारियों को ठीक कर सके। We also need the medicine and equipments that are necessary for treating patient. हमें बहुत सारी दवाएँ और मेडिकल जो इक्विपमेंट होते हैं, जो चेकिंग वगैरह करती हैं मशीनें, वो चाहिए ताकि पेशेंट का अच्छी तरीके से देखभाल हो सके। There are a large number of doctor clinics and hospital, मतलब हमारे देश में सब कुछ है। The country had also considerable experience the knowledge in running public health care system. और पब्लिक हेल्थ केयर सिस्टम का मतलब सरकारी हेल्थ, सरकारी हॉस्पिटल, सरकारी डॉक्टर्स। तो हमने बहुत सारे हॉस्पिटल भी चलाए हैं, हेल्थ सेंटर्स हैं गवर्नमेंट के द्वारा, लेकिन लोग विश्वास नहीं करते ना।
It had the ability to look after the health of a large section of the population scattered over hundred of thousand villages. जो हमारे हज़ारों गाँव में बिखरी है जनसंख्या, उनकी देखभाल करने के लिए हमने हेल्थ फैसिलिटी प्रोवाइड की गई है, डॉक्टर्स बनाए हैं और नई नई खोजें भी हो रही हैं। However the second column point out, मतलब पहला कॉलम तो ये बता रहा है कि हमारे पास बहुत सारी फैसिलिटीज़ हैं, लेकिन दूसरा कॉर्नर हमारा जो ऊपर हमने डिस्कस किया ये बता रहा है कि इसके बावजूद भी हमारे देश में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनके पास हेल्थ फैसिलिटीज़ नहीं पहुंचती। टीबी से लोग मर जाते हैं, बच्चे मेल न्यूट्रेंट रह जाते हैं, उनका पोषण अच्छे तरीके से नहीं होता, मलेरिया डायरिया जैसी बीमारी आज भी हमारे कंट्रोल में नहीं है। वैसे बहुत सारी बीमारियाँ थी जो कंट्रोल में आ चुकी हैं, जैसे आपकी पोलियो, चेचक, इनमें हमने फतेह हासिल की है, लेकिन अब भी बहुत सारी ऐसी बीमारियाँ हैं जिनसे हम लड़ रहे हैं। इसमें एक स्टोरी है हाकिम शेख की। हाकिम शेख जो है एक पश्चिम बंगाल का खेत मजदूर समिति an organisation of agriculture labour in West. जो हाकिम शेख था वो एक मेंबर था पश्चिम बंगाल खेत मजदूर पार्टी बना रखी होगी इन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन, जिसमें खेती करने वाले जो मजदूर हैं वेस्ट बंगाल के वो थे। 1992 में उसका एक्सीडेंट हुआ, एक चलती हुई ट्रेन से वो गिर गए और सफ़र ए हेड इंजरी और उसके सिर में बड़ी चोट आई। He was in very serious condition, बड़ी सीरियस कंडीशन में था एंड नीडेड इमीडिएट ट्रीटमेंट, लेकिन और उसको ज़रूरत थी एकदम ट्रीटमेंट की। लेकिन आपको पता है जब किसी का एक्सीडेंट होता है, पुलिस केस होता है, हमारे यहाँ झंझट बहुत होते हैं, तो इस वजह से क्या कागज़ बनवाओ, ये बनवाओ, तब तक व्यक्ति की जान जा सकती है। He was taken to government hospital in Kolkata, Kolkata के गवर्नमेंट हॉस्पिटल में लेके आए, but they refuse to admit him because they did not have a spare bed. पहले तो उन्होंने कहा कि हमारे पास कोई बेड नहीं है इसलिए हम आपको एडमिट नहीं कर सकते। Another hospital did not have the facility और specialised doctor necessary for his treatment. दूसरे ने कहा कि हमारे पास डॉक्टर नहीं जो आपका इलाज कर सके। In this way he spent fourteen hours, मतलब जब उसका सिर फटा हुआ था चौदह घंटे उसको ऐसे ही क्रिटिकल स्टेट में रहा और उसकी आ, कोई किसी भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में सुनवाई नहीं हुई, कोई किसी ने उसको एडमिट नहीं किया। Finally he was admitted in a private hospital, private hospital में वो एडमिट हुए।
और ट्रीटमेंट उन्हें मिला। He spent a lot of money on this treatment, पैसे बहुत लग गए। Angry and upset over the indifferent attitude of the hospital that refused admit to him, Hakim Sheikh and PBKM fall in case of the court. Court case किया उन्होंने, उसकी समिति ने और उसने। तो वहाँ सुनवाई हुई उनकी और वो केस जीते और ऑर्डर दिया कि आप जितने भी ये फैसिलिटी वो हैं, कानूनी झंझट हैं इसको एडमिट करने में, वो ख़त्म कीजिए। और ये कहा कि हर व्यक्ति का अधिकार है हेल्थ फैसिलिटी और वो प्रोवाइड होनी चाहिए। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thank you very much.